Hello everyone, welcome to NEET UG in 10 brought to you by Unacademy, जो कि इंडिया का लार्जेस्ट ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म है। यहाँ आपको मिलती हैं daily live classes, live test and quizzes, structured courses and unlimited access हमारे जितने भी मटेरियल हैं या जितने भी videos हैं उनको। लेकिन उसके लिए आपको करना होगा Unacademy Learning App को डाउनलोड। आप गूगल प्ले स्टोर पे जाके या फिर ऐप स्टोर पे जाके भी ये ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। एंड then आपको लेना होगा NEET UG का हमारा पेड Subscription. एंड, uh, इसके भी कई ऑप्शंस अवेलेबल हैं, 1, 3, 6, 12, 24। लेकिन NEET UG का सिलेबस बहुत वास्ट होता है, टाइम लगता है प्रिपरेशन में, इसलिए एक साल या दो साल के पैकेज जो हैं वो सबसे ज़्यादा पॉपुलर होते हैं। एंड आप एक साल में देखेंगे कि सिर्फ आप 6000 और ऐड करते हैं और वो बन जाता है दो साल का Subscription. On top of that अगर आप मेरा कोड LUV10 यूज़ करते हैं तो आपको मिलता है 10% एक्स्ट्रा ऑफ। तो मेरा नाम लव किशोर श्रीवास्तवा है, मैं इस समय मैकगिल यूनिवर्सिटी कनाडा में एज अ रिसर्चर काम कर रहा हूं। एंड आप मुझसे पर्सनली जुड़ना चाहते हैं, मुझसे सजेशन चाहते हैं या मुझको कुछ सजेस्ट करना चाहते हैं तो मैंने अपना टेलीग्राम लिंक यहाँ नीचे दे दिया है। अच्छा, तो अब लास्ट लेक्चर में हमने बात की थी स्कल की, और मैंने एंड किया था कि स्कल जो है वो कहीं ना कहीं तो टिका होगा ना, उसका कुछ सपोर्ट होगा, ऐसा तो है कि नहीं हवा में लटक रहा है। तो अब ये Vertebral Column पे टिका होता है जो हमारी बैकबोन है, ठीक। तो अब आप इमेजिन कीजिए ये बैकबोन है, इस पे स्कल टिका हुआ है, डाइकंडाइलिक स्कल, ठीक है ना। डाइकंडाइलिक क्या था मैं बता चुका हूं, जिसमें दो कॉन्डाइल्स होते हैं। तो अब Vertebral Column की बात कर ली जाए और रिब्स की बात कर ली जाए। Vertebral Column क्या होता है, जो हमारे डोर्सल साइड, डोर्सल साइड यानी पीछे की साइड, पीठ की साइड आप इमेजिन करो, और वेंट्रल साइड क्या होगी, जो आगे की साइड होगी, हमारी चेस्ट की साइड, ठीक है। तो इसमें कंफ्यूज मत होना, डोर्सल का मतलब पीठ की साइड, वेंट्रल का मतलब आगे चेस्ट की साइड, ठीक है। अब इस बेस को लेके हम आगे चलते हैं, Vertebral Column के बारे में जानते हैं। तो अब ये है आपका Vertebral Column. आप जैसे देख सकते हैं कि पीठ के, पीठ की साइड है ये, ठीक है, और कई पार्ट्स में बटा हुआ है। किन पार्ट में बटा हुआ है हम सब डिस्कस करेंगे। अच्छा, तो अब आप देखें कि Vertebral Column 26 बोन से है, अ, 26 बोन्स होती हैं इसमें, लेकिन कंफ्यूज मत होइएगा, कुछ बुक्स में ये 33 भी लिखा होता है कि 33 वर्टिब्रा है, 26 वर्टिब्रा है। ये कंफ्यूजन क्यों है और कैसे है अभी आपको थोड़ी देर में क्लियर हो जाएगा। अच्छा, तो अब बात आती है कि ये कहां से कहां जा रहा है। आपने देखा बेस ऑफ स्कल जो है वहां से शुरू हुआ है, इसमें कोई कंफ्यूजन तो आपको है नहीं। बेस ऑफ स्कल क्योंकि वहीं से जुड़ा हुआ है ये, ठीक है। अब क्या होता है कि वर्टिब्रा का आप स्ट्रक्चर देखोगे तो, ऐसे फ्लैट डिस्क लाइक स्ट्रक्चर होता है एंड इसके सेंटर में एक छेद होता है। जितने भी वर्टिब्राज हैं सब में एक छेद होता है। अच्छा, वो छेद की जरूरत क्या है? अब आप इमेजिन करो, मैंने स्कल बताया था, स्कल में क्या होता है? ब्रेन होता है। तो हो सक और ब्रेन से निकलता है स्पाइनल कॉर्ड, स्पाइनल कॉर्ड भी नीचे जाता है, ठीक है। तो यही vertebral column में जो ये न्यूरल कैनाल, इस छेद का नाम वर्टि, जो वर्टिब्री में जो छेद होते हैं उसको न्यूरल कैनाल बोलते हैं, हॉलो। और इसी में से क्या पास होता है? स्पाइनल कॉर्ड पास होता है। इंपॉर्टेंट सवाल है, याद रखिएगा, कंफ्यूजन ना कीजिएगा। तो वर्टिब्री जो हमारी बैकबोन है, उस बैकबोन में एक वो छेद होता है, उसमें एक, उस छेद का नाम है न्यूरल कैनाल। उस न्यूरल कैनाल से क्या पास होता है? स्पाइनल कॉर्ड, ठीक है। अब बात आती है कि स्कल, अब vertebral column में बात करें तो अभी आपको बताया कि 26 या 33 जो बोन्स हैं अलग, उसमें सबसे पहली बोन जो होगी वो किससे जुड़ रही होगी? स्कल से जुड़ रही होगी, सीधी सी बात है। स्कल के जो कॉन्डाइल्स थे उनसे जुड़ रही होगी, है ना। उसका नाम होता है एटलस, ठीक है। और एटलस के बाद वाली का नाम होता है एक्सिस। तो याद रखना, पहली एटलस, दूसरी एक्सिस, ठीक है। तो अब बात करते हैं हम, जब vertebral column की बात कर रहे हैं तो इसमें कई पार्ट्स में बटा हुआ होता है। पहला होता है सर्वाइकल, फिर आता है थोरेसिक, लंबर, सैक्रल और कोकीजियल, ठीक है। अब कंफ्यूज नहीं होना है, फिर से एक बार, पहला है सर्वाइकल, दूसरा है थोरेसिक, लंबर, सैक्रल, कोकीजियल। और याद करने वाली क्या चीज है यहां इंपॉर्टेंट, कि सब में कितनी कितनी बोन्स होती हैं। तो अब आप देखिए सर्वाइकल, सर्वाइकल में सेवन होती हैं। ये रूल ऑफ थंब याद कर लीजिए कि जितने भी मैमल्स हैं, चाहे आप जिराफ उठा के ले आओ, जिराफ देखते हो कितनी बड़ी गर्दन है उसकी, लेकिन उसमें भी सर्वाइकल सेवन ही होता है, भले वो लंबा हो जाएगा, सीधी सी बात है, लेकिन सर्वाइकल जो number of bones cervical vertebra की हैं वो सात ही होंगी। थोरेसिक ट्वेल्व, लंबर फाइव। हाँ, अब आता है कंफ्यूजन यहां पे। सैक्रल में यहां लिखा है वन फ्यूज्ड, कोकीजियल में लिखा है वन फ्यूज्ड। फ्यूजन का मतलब कि कई बोन्स होंगी वो फ्यूज होके एक बन गई, है ना। फ्यूजन का मतलब तो यही हो गया कि थी कई, फ्यूज होके एक हो गई। तो अब आप देखेंगे यहां कि सैक्रल में, सैक्रल में one two three four five, पांच बोन्स होती हैं जो फ्यूज होके एक बनती हैं, और कोकीजियल में चार होती हैं जो फ्यूज होके एक बन गई, ठीक है। तो अब आप बिना फ्यूजन वाला नंबर जरा काउंट करो, अब क्या हो गया, सात बारह पांच पांच चार, तो नंबर आता है 33, ठीक है। तो अब ये क्यों आ रहा है कि कुछ बुक्स फ्यूज वाला लिख देती हैं, कुछ नहीं लिखती, तो 33 और 26 का डिफरेंस समझ जाओ क्या है, ठीक, कंफ्यूज नहीं होना है इसमें। अच्छा, अब बात आती है, ये पॉइंट आपको बता ही दिया कि सर्वाइकल वर्टिब्री, सर्वाइकल वाले जो वर्टिब्री हैं कितने थे, 7, ये फिक्स होते हैं ऑलमोस्ट ऑल मैमल्स, ठीक है, और हम भी एक मैमल हैं तो हमारे अंदर भी 7 होंगे। तो 7 12 5 1 1 या 5 5 4, दोनों याद रखना है। क्वेश्चन एग्जाम में क्या पूछता है उस बेसिस पे आंसर करना है, ठीक है। अच्छा, Vertebral Column का काम आपको बता दिया क्या है कि ब्रेन से, ब्रेन से जो नीचे जा रहा है, ब्रेन का एक्सटेंशन होता है ना स्पाइनल कॉर्ड, तो वो जब नीचे जा रहा है उसको कौन प्रोटेक्ट करेगा, जो न्यूरल कैनाल है Vertebral Column की। कंफ्यूजन नहीं रखना है बिल्कुल भी। अच्छा, तो ये पार्ट तो क्लियर हो गया। अब बात आती है कि एक चीज और होती है जो रिब्स होती है हमारी, रिब्स, ठीक है, रिब्स सबको पता है रिब्स क्या है, रिब्स के अंदर लंग्स है। तो अब रिब्स भी तो कहीं जुड़ी होंगी ना, हवा में तो उड़ती तो रहती नहीं है ये कि जादू दिखा रहा हो कोई। तो एक पीछे जुड़ेगी, एक पार्ट आगे जुड़ेगा रिब का, सीधी सी बात है, कॉमन सेंस। तो पीछे वो Vertebral Column में जुड़ती हैं और आगे जहां जुड़ती हैं उस बोन को बोलते हैं स्टर्नम, जो आपकी मिड बोन है। ये यहां पे आप हाथ रखोगे तो देखोगे कुछ फील करोगे बोन, ये मिड बोन होती है जिसको स्टर्नम बोलते हैं, ठीक है। तो अब जल्दी से देख लिया जाए कि रिब्स की क्या कहानी है, अब कहां कहां जुड़ती है ये तो आपको बता दिया, ठीक है। अब रिब्स में अगर आप जाएंगे तो 12 पेयर्स ऑफ रिब्स होती हैं, pairs, right side left side, है ना। अब इसमें देखेंगे रिब्स के बारे में अगर आप जान लें, फ्लैट बोन होती है, पतली सी फ्लैट बोन होती है ये, ठीक है। जुड़ी कहां है ये मैं बता चुका हूं। अच्छा, अब ऐसी बोन जो दो तरफ से जुड़ी हुई होती है, पीछे भी जुड़ी है आगे भी जुड़ी है, इसलिए इसको बाइसेफेलिक, सिफेलिक, सिफेलिक्स मतलब सर होता है, तो उसके दो सर हैं, जो पीछे जुड़ता है एक आगे जुड़ता है स्टर्नम में, और पीछे, अ, डोर्सल साइड जो है वो जुड़ जाता है Vertebral Column से, ठीक है। अब बात आती है कि इसमें रिब्स जो है पहली कितनी 12 बताई आपको, इसमें पहली 7 पेयर्स जो होती हैं उनको ट्रू रिब्स बोलते हैं। क्यों? क्योंकि ये एक्चुअली स्टर्नम से आगे, वेंट्रल पार्ट की बात कर रहा हूं मैं, आगे जुड़ी हुई होती हैं ये स्टर्नम से, बाकी स्टर्नम से नहीं जुड़ी हैं। तो जो स्टर्नम से डायरेक्टली जुड़ी है वो ट्रू हो गई। तो अब और पीछे की साइड किस वर्टिब्रा भी आपको बताया था ना, कई सेक्शंस हैं, तो थोरेसिक से जुड़ा जाता है, ठीक है। और कार्टिलेज का कंसेप्ट मैं बता चुका हूं।
एट्थ, नाइन्थ और टेंथ जो है, अच्छा जब सेवेंथ है तो सेवेंथ स्टर्नम से जुड़ी है, तो एट्थ, नाइन्थ और टेंथ जो है वो सेवेंथ रिब से जुड़ी होती है, स्टर्नम से नहीं, ठीक है। तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। तो अटैचमेंट पूछे कि पहली सात कहाँ, पीछे थोरेसिक वर्टिब्रा, आगे स्टर्नम। एट्थ, नाइन्थ और टेंथ पीछे तो सही है, पीछे तो थोरेसिक ही रहेगा, लेकिन आगे वो सेवेंथ, उस सेवेंथ रिब से जुड़ी हुई है, स्टर्नम से नहीं जुड़ी है। और ग्यारह बारह की तो कहानी अलग है, ग्यारह बारह कहानी से पीछे जुड़ी है, आगे हवा में है, ठीक है, इसीलिए उनको बोलते हैं फ्लोटिंग रिब्स, ठीक है। तो अब रिब केज क्या हो गया, पीछे का वर्टिब्रा हम थोरेसिक वाला वर्टिब्रा देखे, आगे स्टर्नम देखे, और रिब्स तो खुद है ही है बारह पेयर। तो ये कहानी थी vertebral column की। होप आपको समझ में आया हो। हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, कमेंट करें आपको कैसा लगा, एंड LUV10 कोड यूज करके Unacademy से जुड़े, वहाँ बहुत कुछ और है आपके सिलेक्शन के लिए। एंड मुझसे पर्सनली जुड़ना है तो ये आपका टेलीग्राम, सॉरी मेरा टेलीग्राम मैंने ऐड करके रखा हुआ है। And thank you, thank you so much.